जय मसीह की दोस्तों, Sabbath School के इस लेसन स्टडी में आपका फिर से स्वागत है। हम पाठ आठ पढ़ते आ रहे हैं और आज हम रविवार के इस भाग का अध्ययन करेंगे जिसका शीर्षक है उपचार विश्राम। उपचार विश्राम। हमें इतनी जानकारी है कि जब हम बीमार होते हैं तो सबसे ज़्यादा उस समय में हमें आराम की सख्त ज़रूरत होती है, है ना। जब हम अच्छे होते तो हम इतन, इतना हम आराम के बारे में नहीं सोचते, मगर जब हम बीमार पड़ते हैं तब हमें यह सलाह दी जाती है कि तुम्हें आराम की ज़रूरत है। अगर हमें पूरी तरह से ठीक होना है तो हमें अपने शरीर को आराम देना बहुत ही बहुत आवश्यकता, उसकी आवश्यकता हमें है। बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हम आराम करें पूरी तरह से ठीक होने के लिए। हमारे दिमाग को भी थोड़ी आराम की ज़रूरत होती है। हम देखते हैं कि हम अक्सर हमारे दिमाग को आराम देना भूल जाते हैं। हम क्या करते हैं, आराम तो लेना चाहते हैं मगर हम आराम लेते समय आ, हम बिस्तर पर लेटे होते हैं मगर हमारा दिमाग जो है कई चीज़ों के बारे में सोचता रहता है, तो उसे आराम हम देते ही नहीं। हम देखते हैं कि कभी-कभी हम ऐसी चीज़ से बीमार होते हैं जिस जिसके वजह से हमारे जीवन को कोई खतरा तो नहीं होता। उदाहरण के लिए जैसे हमें एक छोटा सा सिर दर्द हो या ज़ुकाम या सर्दी हो, है ना, तो इतना भयंकर या इतना वह हमारे जीवन को खतरे में नहीं डालता है ना। कोई कभी-कभी हमारे जीवन में आ, हम सोचते हैं कि आ, मुझे यह सब चीज़ें जो जो मुझे करना है इसके बारे में मैं नहीं सोचूंगा, मैं बस आराम करूंगा। मगर जैसे ही हम लेटते हैं तो हम उसी चीज़ का हम उसी चीज़ के बारे में हम सोचने लगते हैं और परेशान होते हैं, है ना। तो सही ढंग से हमें आराम मिलता ही नहीं। कभी-कभी हम किसी ऐसे चीज़ से बीमार होते हैं जो हमारे जीवन को बहुत ही खतरे में डाल देता है। ऐसा भी एक पार्ट है हमारे लाइफ में, है ना। तो अक्सर हम जागते हैं, हम जागते हैं और चिकित्सा जांचों की चिंता करते हैं और, और तो और हम आश्चर्यचकित हो सकते हैं। कभी-कभी हम ऐसे आश्चर्यचकित होकर अपने आप को पूछते हैं कि ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है मेरे जीवन में या मेरे शरीर में ऐसी बीमारी क्यों, मुझे कैसे, मैं तो ठीक से ठीक अच्छे अच्छे हैबिट्स मेरे पास है तो मुझे ये बीमारी क्यों। तो हम बहुत सारे ऐसे आश्चर्यचकित प्रश्न पूछने लगते हैं। तो हम अपनी बुरी आदतों को और अस्वस्थ जीवन शैली, जो हमारा हेल्थी लाइफस्टाइल है, जो अनहेल्दी लाइफस्टाइल है, उसके बारे में सोचते हैं और हमें लगता है शायद मैंने आ, मेरे पास्ट लाइफ में मैंने ठीक से मेरा, मेरा जो लाइफस्टाइल है वो बुरा था, मैंने ठीक से एक्सरसाइज नहीं किया या ठीक से न्यूट्रिशियस खाना नहीं खाया, मेरी आदतें गलत थी, तो शायद उसी, उस वही वजह है जो मुझे आज बीमार महसूस करा रही है। और हम, अ, हमें लगता है कि यही एक कारण है मेरे पीड़ित होने का। और शरीर पर डाले गए अतिरिक्त वजन के कारण मैं बीमार हूँ, है ना। ऐसे हम हर एक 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 चीज़ों को हम कारण दिखाते हैं और हम कहते हैं कि यही कारण है कि मैं आज बीमार हूँ और मुझे आराम नहीं मिल रहा। तो हम, अ, हम यहाँ पर क्या सीख रहे हैं कि परमेश्वर हमें उस गुप्त पाप के लिए दंडित कर रहे हैं। कभी-कभी ऐसे भी सोचते हैं ना, शायद परमेश्वर ने ये बीमारी मुझे इसलिए दी क्योंकि मेरे पास्ट लाइफ में एक गुप्त पाप था जो किसी को नहीं पता पर मैंने किया है और वो परमेश्वर को पता है और परमेश्वर मुझे आज दंडित कर रहा है इस बीमारी से। अ, तो चोरी छिपे जो जो मैंने किया है आज उस वही वजह है जो मुझे ऐसे स्थिति में लाकर रखी है। तो ऐसे हम बहुत सारे रीजंस, बहुत सारे कारण हम बताते जा सकते हैं। हाँ, मगर जब हम बाइबल में, अ, मरकुस के मार्क सेकेंड चैप्टर में वर्सेस वन टू फोर जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर एक इंसान की कहानी दी गई है। तो उस कहानी में एक इंसान है, एक मनुष्य, जिसको अपने, अ, हाथ या पैर, अ, उसे हिलाना नहीं आता या उस, वह नहीं हिला सकता, उस, उस, उसकी स्थिति उस तरह से है। तो हम, अ, युगों की अभिलाषा, अ, पेज 267 से 271 तक जब हम यह डिज़ायर ऑफ एजेस बुक में हम पढ़ते हैं तो हमें यह इस चीज़ के बारे में अच्छी समझ मिलती है कि उसे शर्म थी, उस इंसान को शर्म थी, अ, शर्म आती थी कि उसने कुछ पाप उसके जीवन में उसने किया, तो उसके पापों के कारण उसको यह बीमारी हुई और डॉक्टर, डॉक्टरों से उसे ठीक करना नहीं, अ, हुआ, तो डॉक्टर भी उसे ठीक नहीं कर सके। ऐसा हम देखते हैं। हम अक्सर अपने आप को और उन चीज़ों को दोषी ठहराना, अ, ठीक समझते हैं जिसके वजह से आज मैं, अ, परेशानी में या मेरे बीमारी में मैं आज हूँ, मेरे, मैं, अ, किस वजह से पीड़ित हूँ, क्योंकि, अ, मेरे इन इन चीज़ों के वजह से। तो हम किसी ना किसी चीज़ को हम दोषी ठहराते हैं। अ, कोई, कई लोग अपने आप को दोषी ठहराते हैं, कई लोग, अ, दूसरी चीज़ों को, अ, दोषी ठहराते हैं। लेकिन हम, हमें यह जान, अ, जानकारी होनी चाहिए या समझ होनी चाहिए कि हमारे जीवन में जब हम किसी चीज़ को दोषी ठहराते हैं, दोषी ठहराने से हमारे जीवन में चंगाई नहीं होती या हम, अ, पूरी तरह से सिद्ध नहीं होते न, कि हमने कहा कि हाँ इस यही है रीज़न, तो रीज़न बताने के वजह से हमारे जीवन में क्या नहीं आती, चंगाई या विश्राम, आराम हमें नहीं मिलता।
तो हम देखते हैं कि हमारे जीवन के लिए परमेश्वर की जो, जो योजना है हमारे लिए, हमारे लाइफ के लिए, तो उस योजना में आ, ना दर्द है, ना बीमारी है, ना कोई पीड़ा है, तो उसमें यह कोई भी चीज़ शामिल नहीं है। तो हम देखते हैं कि जो पाप का जो कारण है उसका कारण एक ही है, या इस बीमारी का एक ही कारण है। इस धरती पर, इस, इस ग्रह पर पाप ही वह कारण है जिसकी वजह से आज लोग बीमार पड़ते हैं। कोई और रीज़न नहीं, कोई और चीज़ नहीं, पाप ही वो कारण है जिसके वजह से आज लोग बीमार होते हैं, हम बीमार पड़ते हैं, है ना। तो ईश्वर हमारे लालन पालन के लिए महत्वपूर्ण स्वास्थ्य के नियम उन्होंने दिए हैं। किस लिए दिए हैं? यह नियम अगर हमने ठीक ढंग से उसका हमने फॉलो किया तभी जाकर हम अपने जीवन में स्वास्थ्य को भी और उसे ठीक रखने में, आराम पाने में यह बहुत ही ज़्यादा हमें मदद करती है। और हम देखते हैं कि एक अच्छी खबर है, वह अच्छी खबर क्या है कि अगर हम बीमार हैं या स्वस्थ हैं, यह दोनों भी हर एक समय पर परमेश्वर ही है जो हमें विश्राम देते हैं, आराम देते हैं। वही एक परमेश्वर है जो हमें आराम दे सकते हैं और कोई नहीं। और हम देखते हैं कि परमेश्वर हमें आराम दे सकते हैं, भले ही हम अपनी बीमारी का कारण बने। हमारे बीमारी का कारण तो हम खुद हैं, हमारे पाप है, मगर फिर भी परमेश्वर हमें चंगाई भी देते हैं, हमें आराम विश्राम वह दे सकते हैं। हमें ऐसा लगता है कि हम जब छोटे बच्चे थे तो हमारी देखभाल किसने की? हमारे माता-पिता ने किया, ऐसा कोई भी कहेगा, है ना। मगर हमें यह समझ लेनी चाहिए बाइबल से कि हमारे माता-पिता ने हमें देखभाल तो की होगी, मगर जो असली देखभाल है, जो असली आराम है, परमेश्वर ने हमें वह आराम उस बचपन में ही दी थी। वह, वह परमेश्वर ही थे जो हमारे साथ रहे, उन्होंने हमारी देखभाल की और हमें जो कुछ भी चाहिए वह परमेश्वर ने ही हमें दिया। जब कोई बीमार होता है तो हमें उस, उस बीमारी के लिए किसी को दोष नहीं ठहराना चाहिए। हमें ऐसा नहीं कहना चाहिए कि तुम्हारी वजह से मेरा ये हाल है या मैं ऐसा हूँ, ऐसा हमें किसी को दोष नहीं ठहराना चाहिए, क्योंकि एक ही कारण है इस बीमारी का, जो है पाप, और पाप की वजह से ही इस दुनिया में बीमारी आई है। तो हम इस समझ को हमारे दिलों में रखेंगे। हमारे साथ बने रहिएगा। परमेश्वर आपको आशीष दे।